नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। ITI CBT exam अगस्त में होने हैं, 7 अगस्त से 27 अगस्त के बीच में आपकी डेट डिक्लेयर हो चुकी है। एडमिट कार्ड आएगा, पता लग जाएगा। Electrician 2nd year वाले बच्चों के लिए हम डे बाय डे क्लासेस दे रहे हैं। आप अगर 2nd year के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। ये हमारी क्लास नंबर 15 है। अगर इसी क्लास से हमारे साथ जुड़े हैं तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्रीवियस उन 14 क्लासेज को भी आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम वो क्वेश्चंस, वो क्लासेज आपको दे रहे हैं जो 100% आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। हम गारंटी देते हैं कि आपके पेपरों में ऐसे ही क्वेश्चन होंगे। बहुत अच्छे से इनको पढ़ लो। 100% स्कोर यानी थ्योरी में 38 में से 38 नंबर क्वेश्चन की गारंटी देते हैं, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। बस आपको पूरे कॉन्फिडेंस के साथ एक एक चीज़ हमारे साथ जुड़नी है, पढ़नी है और प्रीवियस 14 क्लासेज को और पढ़ कर आना। चैनल सब्सक्राइब इसलिए करना है क्योंकि 15 क्लास से कुछ नहीं होता। आपके एग्जाम तक हम आपको क्लासेज देंगे तो और भी क्लासेज मिलेगी। एग्जाम नज़दीक आ जाएगा तो आपको मोस्ट रिपीटिव क्लासेज भी करवाएंगे, वो क्वेश्चन भी करवाएंगे जो आपके वर्ष 2021, 22, 23 पिछले 3 सालों से लगातार आ रहे हैं। हम आपके CBT exam को कंटिन्यू फॉलो करते आ रहे हैं, तो जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार आया है उनकी हम क्लासेज आपको स्पेशल देंगे एग्जाम के ठीक थोड़ी सी पहले। तो चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए। ऐप में आपके लिए ITI 2nd year के फ्री टेस्ट अवेलेबल है, फ्री टेस्ट आप उनको अटेंड कर सकते हैं। नहीं मिले तो वीडियो देख लेना, VK Knowledge free test YouTube पर सर्च करना, वीडियो आ जाएगा। साथ ही टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जब भी आती है तो आपको वहीं प्रोवाइड करवाते हैं। आइए शुरू करते हैं, मुझे लगता है इतना इंट्रोडक्शन काफ़ी है। अच्छा, सवाल आगे बढ़ाएंगे उससे पहले बता दूं कि जो क्लासेज है वो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होती है। जैसे ये क्लास नंबर 15 है ना, तो ये सिंगल फेज मोटर और सिंगल फेज वाइंडिंग के क्वेश्चन वाली है। तो आपको ध्यान रखना है कि पिछली क्लास को भी ज़रूर अटेंड करके आना है साथ में, ठीक है ना, क्योंकि उसमें भी कुछ क्वेश्चन हमने आपको करवाए थे। देखो अगला सवाल, अगला क्या सॉरी, आज का पहला सवाल, घरेलू पानी पंप के लिए कौन सी मोटर पसंद की जाती है? देखो घर में वाटर पंप के लिए कभी आपने अगर ध्यान से देखा हो ना, तो नॉर्मल एक मोटर होगी और उसमें कैपेसिटर लगा होगा। वास्तविक रूप में कैपेसिटर स्टार्ट मोटर होती है वो, जिसमें कैपेसिटर केवल स्टार्टिंग के लिए लगेगा। इस कैपेसिटर को शॉर्ट ड्यूटी या इंटरमिटेंट ड्यूटी कैपेसिटर कहा जाता है और ये रनिंग के टाइम हट जाता है, यानी 75% से जैसे ही स्पीड ऊपर जाएगी तो सेंट्रीफ्यूगल स्विच हटेगा, जो कैपेसिटर को भी हटा देगा और स्टार्टिंग वाइंडिंग को भी हटा देगा। कुल मिलाकर कैपेसिटर मोटर होती है। तो देखो वैसे यूनिवर्सल मोटर रिपल्सन और शेडेड पोल तो हो ही नहीं सकती थी, तो डी ऑप्शन के साथ ही जाएंगे। हाँ, कुछ बच्चे परमानेंट कैपेसिटर मोटर वाला ऑप्शन कर सकते थे, बट यहाँ है नहीं, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है।
तो क्या करोगे, डी उत्तर के साथ जाना है, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर आपको इसका उत्तर करना है, ठीक है ना। My dear student, आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, प्लीज़ बिना कहे ही लाइक कर दिया करो यार, बहुत सख्त ज़रूरत होती है आपके लाइक की। दो बातें डिपेंड करती है, पहला तो आपको क्लास पसंद आती है कि नहीं ये पता लग जाता है, दूसरा हमें लगता है कि चलो इतने बच्चे हैं जिनको क्लास पसंद आई तो हम उनके लिए और कंटेंट देने की कोशिश करते हैं। आइए अगले सवाल पर, कौन सी मोटर में हाफ कॉयल वाइंडिंग होती है? देखो हमारे वाइंडिंग होती है दो तरह की, एक को बोलते हैं होल कॉयल वाइंडिंग, एक को बोलते हैं हाफ कॉयल वाइंडिंग। ये डिपेंड करती है मोटर में पोल की संख्या से, जो प्रति पोल प्रति फेज कॉयल की संख्या होती है वो अगर पोल की संख्या के बराबर आती है कि पोल के जोड़े के बराबर आती है वो होती है। इससे क्या होता है कि कनेक्शन डिसाइड होते हैं। अगर हाफ कॉयल है ना तो हाफ कॉयल से पहले से दूसरा और दूसरे से पहला कनेक्शन किया जाता है। टेक्निकल भाषा में बोल दो beginning to end, end to beginning connection होते हैं। अगर होल कॉयल हो तो पहले से पहला और दूसरे से दूसरा जुड़ता है। कनेक्शन की बात बता रहा हूँ, जोड़ करके दिखाऊं क्या। मान लो ये चा-, तीन कुंडलियां हैं इस तरह से, तो अगर होल कॉयल है तो दूसरे से पहला, दूसरे से पहला, सॉरी हाफ कॉयल है तो ऐसे जुड़ता है। लेकिन अगर होल कॉयल होता ना तब आपका दूसरे से दूसरा, पहले से पहला कनेक्शन ये होते। इससे क्या आता है कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन और उसमें फ़र्क पड़ता है, टॉर्क का थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक है ना। कभी कोई पूछ ही ले आपसे, तो ये जो उत्तर रहेगा आपका इसमें सीलिंग फैन आएगा। जो छत पंखे की वाइंडिंग होती है ना, ये हमेशा हाफ कॉयल वाइंडिंग होती है। और अगर कभी आपने एक बार भी पंखे को वाउंड करते हुए देखा हो, हम टर्न डालते हैं यूं जैसे हाथ से, तो अगले ही स्लॉट में देखो डायरेक्शन यूं बदल जाती है, फिर अगले स्लॉट में यूं, ठीक है ना। तो ये हाफ कॉयल वाइंडिंग कहलाती है। सी उत्तर कर देना, छत पंखा यानी सीलिंग फैन। अगला सवाल, आच्छादित पोल मोटर का अनुप्रयोग इनमें से क्या है? इंग्लिश पढ़ लो, बहुत सिंपल है। शेडेड पोल मोटर का एप्लीकेशन पूछ रहा है। शेडेड पोल मोटर की बहुत सारी विशेषताएं होती है। कंपटीशन एग्जाम वाले बच्चे जितने भी वीडियो देख रहे हैं, मैं चाहूँगा कि कम से कम शेडेड पोल मोटर की पांच विशेषताएं लिखें। मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसकी एफिशिएंसी का, मात्र पाँच से पैंतीस परसेंट होती है। दूसरा, स्टार्टिंग टॉर्क का वेरी वेरी लो होता है, वेरी वेरी लो होता है। उसके बाद में स्टार्टिंग मेथड का, शेडिंग रिंग का इस्तेमाल करना पड़ता है। उसके बाद में ओवरलोड कैपेसिटी का, कोई कैपेसिटी नहीं है ओवरलोड की, थोड़ा सा वजन डाल दो रुक जाएगी तुरंत ही, ठीक है। तो काम में कहाँ लेंगे, हल्के सिस्टम में काम में लेंगे जहाँ लोड बहुत ज़्यादा नहीं हो, लाइक खिलौने की मोटर हो गई, हेयर ड्रायर में काम में ले लेंगे, ठीक है। छत पंखे में कैपेसिटर है, वेट ग्राइंडर में डबल कैपेसिटर मोटर है, वॉशिंग मशीन में भी डबल कैपेसिटर मोटर है। वेट ग्राइंडर में capacitor start induction run motor है।
ए ऑप्शन के साथ जाना है फिलहाल आपको। CBT exam वाले बच्चे जितने भी देख रहे हैं, आपको फिर बता दूं CBT exam में सीधे क्वेश्चन आएंगे आपके, सीधे क्वेश्चन, घबराने की जरूरत नहीं है, मस्त रहो, सीधा उत्तर करके आ जाना। शेडेड पोल मोटर एप्लीकेशन देखो, हेयर ड्रायर ऑप्शन कर देना। बाल सुखाने वाली जो मशीन होती है ना, कौन सा लोड होता है, हल्का सा छोटा सा ब्लोर होता है, एयर फेंकनी होती है और कुछ नहीं करता। अगला सवाल देखो, हार्ड डिस्क ड्राइव के लिए किस प्रकार की मोटर का उपयोग करते हैं? ध्यान रखना, हार्ड डिस्क के अलावा फैक्स मशीन में भी यही मोटर होती है, ठीक है ना। अब मैं एक और एग्जाम्पल दे चुका हूं तो आपको समझ जाना चाहिए, आपका उत्तर अब सही आना चाहिए। बताओ फटाफट से कमेंट करके बता दो किस किस का सही हो रहा है। मान लो हार्ड डिस्क ड्राइव का ना पूछ करके मैं आपसे ये बोलता कि फैक्स मशीन में कौन सी मोटर होती है, तब तो आप उत्तर करने में सक्षम होंगे। स्टेपर मोटर होती है, नाम से ही पता लग रहा है मोटर स्टेप्स में गति करती है। मोटर का स्टेप एंगल डिसाइड किया जाता है और स्टेप एंगल बहुत छोटे एंगल भी होते हैं और बहुत बड़े भी होते हैं। मैक्सिमम 90 डिग्री तक का एंगल आता है मोटर में, और छोटे से छोटा तो 2 पॉइंट के आसपास होता है, दो पॉइंट, वन पॉइंट एट भी है, सॉरी, हाँ ठीक है, कोई बात नहीं। क्वेश्चन पढ़ लो दोबारा और ऑप्शन देख लो ध्यान से। स्टेपर मोटर ऑप्शन करना है आपको, ठीक है। और हार्ड डिस्क ड्राइव के अलावा फैक्स मशीन में भी इसका इस्तेमाल करते हैं। पेपरों में क्वेश्चन इसके आ सकते हैं, कभी भी कहीं भी आ सकता है, और ख़ासतौर से कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से अगर तैयारी करोगे तो फिर तो आएगा ही क्वेश्चन। अगला सवाल, क्या प्रभाव होगा यदि सेकेंडरी वाइंडिंग पूरा होने के बाद स्प्लिट फेज मोटर में कुछ स्लॉट बिना वाइंडिंग के रह जाए? देखो सेकेंडरी वाइंडिंग है, इंग्लिश में कंसेंट्रिक वाइंडिंग बोलते हैं। दरअसल कंसेंट्रिक वाइंडिंग ना एक तरह से हमेशा बैलेंस वाइंडिंग ही होती है, अनबैलेंस की संभावना नहीं होती है। और सेकेंडरी वाइंडिंग में और डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग में यही फ़र्क होता है कि स्लॉट जो है ना वो डम्मी बहुत कम रहने की संभावना है। अगर छूट भी जाए ना तो कुछ स्लॉट खाली रहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है सेकेंडरी वाइंडिंग में। ए उत्तर करना, मोटर वर्क्स नॉर्मली, मोटर अपना सामान्य रूप से काम करेगी जैसे पहले कर रही थी। हाँ, डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग अगर हो और खाली रह जाए ना तो ये अनबैलेंसिंग सिस्टम कहलाता है, और ऐसे में आपका मोटर काम नहीं करेगा या टॉर्क बहुत कम हो जाएगा घटकर। दरअसल डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब ये होता है कि किसी, उम, ग्रुप में पोल के ग्रुप बनते हैं, वाइंडिंग आपको पढ़नी पड़ेगी अगर अच्छे से तैयार नहीं है तो। किसी ग्रुप में पहले से ही कॉइल अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूट होती है, यानी एक में ज़्यादा एक में कम, फिर आपके स्लॉट और खाली रह गए, तो इस तरह की सिचुएशन क्रिएट होती है कि एक स-, जो ग्रुप होता है उसमें तो कॉइल बहुत कम रह जाती है, तो वो पर्टिकुलर वहाँ पर टॉर्क बन ही नहीं पाता है। सेकेंडरी है इसलिए बचत हो जाती है, ठीक है, सामान्य रूप से काम करेगी। ए ऑप्शन के साथ जाना अच्छा क्वेश्चन है, आराम से कर सकेंगे। सवाल देखो अगला, ए, कैपेसिटर अपकेंद्रीय स्विच गति नियंत्रण विधि में अपकेंद्रीय स्विच से जुड़ा हुआ है सवाल। अच्छा, यूनिवर्सल मोटर की स्पीड कंट्रोल वाला है, तो ये तो पिछली क्लास में आ ही चुका है, उसमें डायग्राम देकर पूछा था। वो कह रहा है कि जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच मैकेनिज्म वाला है उसके आर पार यहाँ पर कैपेसिटर क्यों लगा रहता है, तो ये तो पिछली क्लास में कर ही लिया हमने। क्या काम होता है, कैपेसिटर के कॉन्टेक्ट, सॉरी स्विच के कॉन्टेक्ट पर स्पार्किंग को रोकना। जब स्पीड कम ज़्यादा होती है तो ये सेंट्रीफ्यूगल स्विच मेक और ब्रेक होता है। यहाँ पर एक रजिस्टर भी लगा रहता है ना, सेंट्रीफ्यूगल स्विच ओपन हुआ तो रजिस्टर सर्किट में आ गया। यूनिवर्सल मोटर की सेंट्रीफ्यूगल स्विच स्पीड मैकेनिज्म पढ़ा है कि नहीं? तीन विधियाँ होती है, तीनों पढ़ा चुका हूँ। फील्ड टैपिंग विधि, सेंट्रीफ्यूगल स्विच वाला मेथड और सप्लाई वोल्टेज नियंत्रण वाला मेथड। ढंग से आपने तैयारी नहीं की तो बात अलग है, बाकी जिन बच्चों ने कोर्स ज्वाइन कर रखा है और अच्छे से पढ़ा है उनको कोई इशू नहीं है। हालांकि ये क्वेश्चन तो रिपीट हुआ है, पिछले क्लास में डायग्राम देकर पूछा था, यहाँ सीधा पूछ लिया, उत्तर सेम आएगा। कॉन्टेक्ट पर स्पार्किंग खत्म करना या रोकना। अगला सवाल, रिपल्सन मोटर के रोटेशन की दिशा को कैसे बदलेंगे? याद रखना इसका कंपटीशन एग्जाम में एक उल्टा सवाल भी आता है कि वो कौन सी मोटर है जिसमें डायरेक्शन बदलने के लिए हमें कनेक्शन बदलने की आवश्यकता नहीं होती, तो ये रिपल्सन मोटर ही होती है। इसमें हम क्या करते हैं, जो ब्रुश शिफ्ट होती है, ब्रुश एक्सिस होता है ना, उसको शिफ्ट करते हैं। रोटर और स्टेटर के सापेक्ष यूं होता है ना, अगर इस साइड ले आएंगे, साथ में अच्छी बात यह है डायरेक्शन बदलने के साथ साथ स्पीड कंट्रोल भी होती है। 20 डिग्री पर ये मैक्सिमम हमें मिलता है, ध्यान रखना, ठीक है ना। 20 डिग्री का एंगल जब आता है तो मैक्सिमम होता है, रोटर एक्सिस को शिफ्ट करके, शिफ्टिंग द ब्रुश एक्सिस, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन very very most important question है। अब तो देखो आप लोग बहुत पढ़ने लग गए, नहीं तो कोई टाइम में ना इन क्वेश्चन का बहुत महत्व हुआ करता था। 2010-12 के आसपास इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माने जाते थे। अब तो इजी हो गया आपके लिए पढ़ना क्योंकि आप बहुत पढ़ रहे हैं। अगला सवाल, रिपल्सन मोटर में क्या प्रभाव होगा यदि चुंबकीय अक्ष दूसरी तरफ स्थानांतरित हो जाए? ये लो, जो पिछले में पढ़ कर आए हो क्वेश्चन में सेम वही चीज है। ये रहा, ये आपका स्टेटर का एक्स है, ये रोटर का है। अब वो कह रहा है कि इस एंड वाला है ये आपका शिफ्ट होकर अगर इस साइड आ जाएगा तो क्या होगा? सिंपल सी बात है, मोटर की डायरेक्शन ऑफ रोटेशन बदल जाएगी भैया। ये रहा, direction of rotation will change, motor के घूमने की दिशा बदल जाएगी। पता नहीं ये आपको निमी वाले किस तरह से क्वेश्चन देते हैं, एक ही तरह के क्वेश्चन को दो दो बार।
खैर ज़्यादा समझने की ज़रूरत इसमें है नहीं, सिंपल आंसर था और मुझे लगता है सबका सही भी हुआ होगा। अगला सवाल, टेबल फैन में किस प्रकार की मोटर होती है? सीलिंग फैन और टेबल फैन दोनों में परमानेंट कैपेसिटर मोटर होती है, कैपेसिटर स्थायी रूप से लगा रहता है। सबसे बड़ी चीज़ क्या है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं होता, ठीक है ना, क्योंकि जनरली बच्चों ने single phase motor centrifugal switch पढ़ा ही होता है, पेपरों में सवाल आता है इनमें से कौन सा स्थायी कैपेसिटर मोटर का भाग नहीं है और सेंट्रीफ्यूगल स्विच ऑप्शन में होता है। बहुत सारे बच्चे उस तक ध्यान ही नहीं जाता है। आइए अगले सवाल पर। अच्छा, लग तो नहीं रहा कि स्पीड से चल रहे हैं, चीज़ें सही चलनी चाहिए और आपको प्रॉपरली क्लियर होना चाहिए। वाइंडिंग के कुछ क्वेश्चन आएंगे न्यूमेरिकल, उस पर समय देंगे, इसलिए थोड़ा जल्दी भी चल रहे हैं। कैपेसिटर को सिंगल फेज स्थायी कैपेसिटर मोटर में कहाँ जोड़ते हैं? देखो कैपेसिटर लगता है फेज स्प्लिट करने के उद्देश्य से। पर्पज क्या है? कला विभाजन, एक फेज को दो फेजों में बांटना। याद रखना फेज विभाजन के लिए स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज में लगता है हमेशा, जिससे ग्राफ दोनों का यूं आ जाता है, है ना। रनिंग वाइंडिंग की करंट, स्टार्टिंग वाइंडिंग की करंट, दोनों के बीच में 90 डिग्री से भी ज़्यादा का फेज अंतर आता है और एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड का माहौल तैयार होता है। माहौल ही बोलते हैं उसे, प्रभाव चाहिए वो कहता है। तो ये रहा ए ऑप्शन में in series with starting winding, no doubt सबका सही जा रहा है ना। देखो भाइयों लाइक कर देना बस, बाकी काम मेरा है, मैं करवाता रहूँगा आपको। और क्लास अच्छे से चल रही है, मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई समस्या है। इजी क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा सा जल्दी भी चलेंगे, आराम से समझ में आ रहा है। और CBT exam के लिए खास तौर से अगर बात करूं तो सीधे क्वेश्चन मिल जाएंगे। एक क्वेश्चन पढ़ लो, उसका उत्तर पढ़ लो, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है, इतना यकीन कर लो बस। आ जाओ सवाल पर। किस प्रकार की सिंगल फेज मोटर अन्य सभी प्रकार की सिंगल फेज मोटरों से अधिक स्टार्टिंग टॉर्क है? दो मोटरों का ध्यान रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूनिवर्सल और रिपल्सन। मैं आपको आज लाइन वाइज चार मोटरों के टॉर्क लिखा रहा हूं। पहले तो आपको उत्तर बता देता हूं, ए ऑप्शन कर देना, यूनिवर्सल मोटर आ जाएगा। ठीक है श्रीमान, यूनिवर्सल मोटर करना है। <coughs> सॉरी, जितने भी बच्चे nd year वाले एग्जाम देने वाले हैं यूनिवर्सल मोटर कर देना। अब मैं आपको एक एक करके लिखवा रहा हूँ, कंपटीशन एग्जाम वालों को अगर लिखना है तो लिख लेना। यूनिवर्सल मोटर का 450% टॉर्क माना जाता है, रिपल्सन मोटर का 400%, ठीक है ना, ये रहा repulsion. Capacitor start, capacitor run motor यानी double capacitor motor, dual capacitor motor का 300% है, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर का भी 300% है, परमानेंट कैपेसिटर वाली का मात्र 50% है। याद रह जाएगा क्या बताओ। अभी क्या उत्तर करना था आपको? ए ऑप्शन, यूनिवर्सल मोटर का इन सबसे तुलना करने पर मैक्सिमम टॉर्क होता है। अगला सवाल, डबल कैपेसिटर मोटर में सेंट्रीफ्यूगल स्विच का काम क्या है? देखिए my dear, ये है वो क्वेश्चन जो मैं प्रीवियस क्लास में भी आपको बता चुका हूं। 90% बच्चों के दिमाग में एक ही उत्तर होता है कि सेंट्रीफ्यूगल स्विच का काम तो स्टार्टिंग वाइंडिंग को हटाना है। डिपेंड करता है मोटर पर। डबल कैपेसिटर मोटर में 75% से ज़्यादा स्पीड जाने पर केवल एक कैपेसिटर ही हटता है, हाई वैल्यू वाला शॉर्ट ड्यूटी कैपेसिटर केवल। स्टार्टिंग वाइंडिंग रनिंग में भी लगी रहती है, एक कैपेसिटर लो वैल्यू वाला और स्टार्टिंग वाइंडिंग बाद में भी लगे रहते हैं, बाद में वो परमानेंट कैपेसिटर मोटर की तरह होती है। तो वहाँ पर सेंट्रीफ्यूगल स्विच का काम केवल कैपेसिटर को हटाना है, और वो भी कौन से वाले को, हाई वैल्यू वाले को। ये रहा, disconnect the starting capacitor after reached 75 to 80% of the speed. अब यही सवाल मैं आपसे उसमें पूछ लेता हूं। मान लीजिए एक डबल कैपेसिटर मोटर में 75% गति पर सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं हटता है तो क्या होगा? हाई वैल्यू वाला कैपेसिटर ब्लास्ट हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा। लेकिन अगर यही आपका स्प्लिट फेज मोटर के लिए होता ना, देन स्टार्टिंग वाइंडिंग डैमेज हो जाती, ये उत्तर करना था, ठीक है ना। तो थोड़ा सा मायने रखता है क्वेश्चन किसके लिए पूछा जा रहा है। आ जाइए, एक कनेक्शन न्यूमेरिकल वाइंडिंग का है, हाफ कॉइल कनेक्शन है, 28 स्लॉट है, 14 पोल है, 14 कॉइल है, सिंगल फेज में स्लॉट की दूरी बताइए। माय डियर, इंग्लिश में हम इसे स्लॉट एंगल बोलते हैं या स्लॉट डिस्टेंस बोलते हैं। एक और तरीका बताता हूं, हम इसे डिग्री प्रति स्लॉट भी बोलते हैं, यानी कितने स्लॉट के लिए वाइंडिंग है, एक स्लॉट के लिए वाइंडिंग कितने डिग्री की बन रही है। अब बहुत सारे बच्चे तो क्या करते हैं कि यहाँ पर अपना कॉमन दिमाग लगाएंगे और सोचेंगे कि सिंगल फेज मोटर है तो 90 डिग्री कर देता हूँ। By chance, by default, by the way, या यूं कहूँ कि ऐसा एक इंसिडेंट हो रहा है कि इसका उत्तर 90 डिग्री आ रहा है, जबकि कैलकुलेशन से उत्तर आ रहा है 90 डिग्री। तरीका क्या है बता देता हूँ। डिग्री प्रति स्लॉट ज्ञात करने के लिए फॉर्मूला होता है टोटल डिग्री बटे नंबर ऑफ स्लॉट्स। कुल डिग्री में स्लॉट की संख्या का भाग देना है। टोटल डिग्री का फॉर्मूला होता है 180 इंटू पोल। क्या फॉर्मूला होता है? 180 इंटू पोल। स्लॉट कितने हैं देखो 28, पोल कितने हैं 14। अब भाग दे दो यहाँ पर, उत्तर कितना आया 90 डिग्री। बताओ बात समझ में आई क्या? ये फॉर्मूला याद कर लो, बहुत काम आएगा, बहुत काम आएगा। खास तौर से अब nd year पास कर लोगे तो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करनी पड़ेगी, भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करनी पड़ेगी। जो आपके साथी ITI किए हुए बैठे हैं ना, उनसे पूछो भर्तियों की क्या हालात है। इसलिए यही चीज़ों में गहराई से डूब जाओ और अच्छे से पढ़ लो, काम आएगा। आ जाओ अगले सवाल पर, देखो क्या पूछ रहा है।
रनिंग वाइंडिंग कोर के निचले भाग में क्यों होती है? ध्यान रखना, रनिंग वाइंडिंग को स्लॉट में पहले डालते हैं और गहराई में डालते हैं, जबकि स्टार्टिंग वाइंडिंग जो होती है ना वो ऊपर रखी जाती है। सिंपल भाषा में बता दूं, रनिंग वाइंडिंग को हम मोटे तार और कम टर्न की बनाते हैं ताकि इसका रेजिस्टेंस लो और इंडक्टेंस हाई हो। अब कोई भी कॉयल या मैग्नेट इंडक्टर उसके कोर के जितनी ज़्यादा संपर्क में रहती है इंडक्टेंस उतना ही अधिक होता है, यानी जितनी ज़्यादा कोर के अंदर रहती है वो इंडक्टेंस उतना ही ज़्यादा और बेटर प्रोवाइड करवाती है, इसलिए हमने भी उसको कोर के अंदर रख दिया। टू गेट हाई इंडक्टेंस, उच्च प्रेरकत्व प्राप्त करना था हमें, उच्च प्रेरकत्व प्राप्त करना है, इसके लिए हमें उसको कोर के अंदर ही रखना होता है। ये सीधी सी बात है ना कि आयरन कोर का इंडक्टेंस एयर कोर की तुलना में ज़्यादा होगा, जाहिर सी बात है। तो जितनी ज़्यादा वो लोहे की कोर के संपर्क में रहेगी इंडक्टेंस उतना ही ज़्यादा होगा। ठीक है, अगला सवाल देखो, पंखा मोटर सर्किट में एक परमानेंट कैपेसिटर उपयोग करने का कारण क्या है? देखो कैपेसिटर का उद्देश्य पूछा है। अभी प्रीवियस क्वेश्चन में जो थोड़ी देर पहले ही आया था, मैंने आपको उसमें बताया था सिंगल फेज मोटरों में कैपेसिटर का काम फेज स्प्लिट करना होता है। हिंदी में क्या बोलोगे? कला विभाजन। एक फेज को दो फेज में बांटना लिख देना चाहिए तो सी उत्तर ये रहा आपके सामने। Splitting of phase for torque, torque पैदा करने के लिए फेज का विभाजन करना, घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र बनाना, स्टार्टिंग टॉर्क देना, एक फेज को दो फेजों में बांटना, मोटर को सेल्फ स्टार्ट बनाना। इतनी लैंग्वेज है, कोई भी आ जाए कर देना। अगला सवाल, एक शेडेड पोल मोटर में स्टार्टिंग टॉर्क का उत्पादन कैसे होता है? शेडेड पोल मोटर कैसे स्टार्ट होती है? क्वेश्चन रिपीट हो गया। थोड़ी देर पहले जब आपसे उसने पूछा था कि शेडेड पोल मोटर का एप्लीकेशन कौन सा है, तभी मैंने बताया था शेडिंग रिंग का इस्तेमाल करते हैं, ये रहा। और ये कल, कल वाली क्लास में भी था, जो पिछली क्लास आपने देखी थी, एक पूरा पोल की कंस्ट्रक्शन दिखाई थी, उसके एक भाग में एक छोटी सी रिंग कटी हुई दिखाई थी और पूछा था इस भाग का काम क्या है। कुल मिलाकर बात यह है कि एक ही क्वेश्चन है, लैंग्वेज बदल बदल कर पूछ रहा है। मैं तो ये समझ पा रहा हूँ निम्मी असाइनमेंट के क्वेश्चनों को। तो अब आप इनको किस तरह से टैकल करते हैं भाई, वो आप पर डिपेंड करता है। अब देखो, स्प्लिट कला मोटर में अपकेंद्रीय स्विच का काम क्या है, ये कल भी आया था, मतलब पिछली क्लास में भी था, वहां पर उन्होंने लिख दिया था कि एकल कला मोटर में फर्क इतना सा है। अब ये स्प्लिट फेज वाली है ना, तो यहाँ पर आपको स्टार्टिंग वाइंडिंग ही करना है, ये ध्यान रखना।
क्या करोगे? Make and break starting winding from the supply, D उत्तर करेंगे, कोई समस्या नहीं है। यहाँ पर कैपेसिटर का कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि पर्टिकुलर मोटर नहीं बताई कौन सी है। अगला सवाल, किस प्रकार की मोटर में अपेक्षाकृत कम टॉर्क होता है? देखो ज़्यादा टॉर्क तो यूनिवर्सल रिपल्सन वो है ही, कम टॉर्क की अगर बात करूं तो resistance start induction run motor है। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है, कल वाली क्लास में भी था, आज वाली में भी है, मतलब आपके असाइनमेंट में ही है। टोटल साठ क्वेश्चन दिखा दिए, साठ में से दस तो रिपीट हो गए। कोई बात नहीं, हमें पढ़ना है तो पढ़ लेंगे। क्वेश्चन के ऑप्शन के हिसाब से देखो सिंपल ऑप्शन है आपके लिए, ठीक है, तो उत्तर तो डी ही रहेगा। वैसे अगर मैक्सिमम टॉर्क के बारे में होता तो यूनिवर्सल मोटर ऑप्शन में आ जाता, ठीक है, सीधा सही है। अगला सवाल देखो, एकल कला प्रेरण मोटर रिवाइंडिंग में कुछ समूह कनेक्शन गलत हो जाते हैं तो क्या होगा? देखो भाई, अगर ग्रुप के कनेक्शन ही गलत हो गए, मान लीजिए चार पोल की मोटर है, ठीक है ना, कॉइल के ग्रुप बनते हैं, पास पास के पोल, इंग्लिश में बोलते हैं एडजेसेंट पोल, अपोजिट पोलरिटी के होने चाहिए। अगर यही गलत हो गए तो ये दो एक जैसे दो एक जैसे मोटर कैसे चलेगी? कोई संभावना नहीं है। बी उत्तर ही करेंगे भैया, motor will not run, motor नहीं चलेगी। ग्रुप के कनेक्शन गलत हो जाते हैं, नहीं चलेगी। हाँ, जैसे सोलह पोल की, अट्ठारह पोल की, बीस पोल की कोई छत पंखे की मोटर, एक आध पोल की पोलरिटी अपोजिट हो जाती है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर चार पोल की मोटर उसमें से भी एक उल्टा हो गया तो सारा ही गड़बड़ हो गया। यूनिवर्सल मोटर की गति नियंत्रण की अपकेंद्रीय विधि में रेडियो व्यतिकरण को कैसे रोका जाता है? भाई सेम क्वेश्चन मुझे तो लग रहा है वापस आ रहा है। सेंट्रीफ्यूगल मैकेनिज्म स्पीड कंट्रोल है, उसमें वो पूछ रहा है कि हम सिग्नल के इंटरफेरेंस को कैसे रोकेंगे, तो कैपेसिटर के, ए, उसके आर पार, सेंट्रीफ्यूगल स्विच के आर पार एक कैपेसिटर लगा देते हैं जो स्पार्किंग को भी रिड्यूस कर देता है, रेडियो इंटरफेरेंस भी रोक देता है, दोनों ही काम कर देगा। सेम क्वेश्चन भाषा बदल बदल के पूछ रहे हैं भैया जी, मैं तो जो बताता आया हूँ वही होता जा रहा है, है ना, बस हो गया, इतना ही था। चलिए ठीक है माय डियर, इतने ही थे। आई होप कि क्वेश्चन आपने अच्छे से समझे होंगे, कुछ ना कुछ नया सीखा होगा, और नहीं तो कम से कम रिवीजन हो रही है। और CBT exam में तो सीधे क्वेश्चन आएंगे भाई। वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऐप डाउनलोड कर लो, फ्री टेस्ट अवेलेबल है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, सूचनाओं के साथ जुड़े रहना है तो वीडियो दोस्तों तक पहुंचा दीजिए, चैनल सब्सक्राइब तो कर ही लेना है। बहुत धन्यवाद।